वान बहुत से लोग को withdrawal करने में problem आ रही थी कि withdrawal किस तरीके से हम करें इस application से तो वीडियो में आगे मैं आपको यही बताने वाला ओंकि withdrawal कैसे करते हैं बट इससे पहले वाली वीडियो में मैंने आपको color prediction की ट्रिक बताई थी कि आप खुद के base पर इस game को खेलें जैसे कि आपने इस से related जो भी वीडियो देखे होंगे उसमें आपने एक चीज़ देखा हुआ कि भाई हर कोई आपको टेलिग्राम का चैनल देता है और वहाँ पर वो जो colors बताते हैं आप उस base पर खेलते हैं तो भाई मेरा आपको यही suggestion है कि आप उनके base पर नहीं अपने base पर खेलो और आपके पास भी कोई logic होना चाहिए कोई trick होनी चाहिए जिस base पर भी आप यहाँ पर color की prediction करें क्योंकि दोस्तो आप अगर अपने हिसाब से खेलोगे तो आप बहुत loss कर लोगे और मैं नहीं चाहता कि भाई आपका loss हो तो दोस्तो आगे बढ़ने से पहले आप सभी से एक request अगर आप इस चैनल पर आए हैं तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना क्योंकि हम वो शेयर करते हैं जो आपके लिए useful हो जैसा कि दोस्तो अभी आप यहाँ देख सकते हैं कि हमारे पास अभी 305 रुपए पड़े हैं तो यहां हम इसको अभी विड्रॉल करके आपको दिखाने वाले हैं तो simply आपको नीचे account पर click करना है और उसके बाद यहाँ wallet पर click करिए उपर आप amount लिख दीजे तो जैसे हमारे पास 305 रुपए तो मैं पूरी amount यहाँ पर लिख देता हूँ और नीचे आप इसका जो fee देख रहे हैं मतलब 30 रुपए आपका हर transaction पर यहाँ से minus हो जाएगा तो जो हमारे account में आएगा वो 275 रुपए नीचे आप अपना bank select कर लिजे और उसके बाद यहाँ पर हमें अपना password लिख देना होता है जो भी password आपने ID बनाते साइम डाला होगा तो वो यहाँ पर password लिख दीजे simply withdrawal पर click कर दीजे 24 घंटे के अंदर यह amount आपके account में आ जाईए तो यह तो था दोस्तो withdrawal कैसे करें और color prediction trick का वीडियो में आपको description में दे दूँगा वहाँ से जाकर आप उस वीडियो को जरूर watch कर लेना क्योंकि उस वीडियो से आप बहुत कुछ नया सीख सकते हैं और टेलिग्राम के बेस पर आप नहीं कहलेंगर आप खुद के हिसाब से भी खेलते हैं तो भाई आपके पास कोई ना कोई logic या trick होनी चाहिए जिस बेस पर आप सही prediction करकर अच्छा गासा पैसा earn कर सके तो I hope ये वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो कुछ नया और सही जानने के लिए वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना मिलते हैं किसी और वीडियो में thank you so much for watching